तो चलिए, स्वागत है आपका Winners Academy प्रयागराज में। मैं समीर शुक्ला और आज हम लोग क्लास ट्वेल्व के निबंध की बात करेंगे, जो कि कितना इम्पोर्टेंट है ये हमें सबको पता है और ये साहित्य एवं सामान्य हिंदी दोनों में आता है और जो इसकी मार्किंग होती है वो कितने नंबर की होती है, कितने नंबर कौन-कौन से आपसे पूछे जाएंगे। और ये जो आप दो प्लस सात दिख रहा है, इसका मतलब तो आप सब जानते ही होंगे कि दो नंबर आपको किस चीज़ के मिलने जा रहे हैं और सात नंबर किस चीज़ के मिलेंगे, यानी टोटल आपको ये नौ नंबर कैसे मिलेंगे, ये सारी बातें हम लोग देखेंगे, जानेंगे, समझेंगे। तो सोलह फरवरी बहुत दूर नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा आज से देखा जाए तो मात्र दस दिन बचे हैं। तो सबसे पहला पेपर आपका हिंदी का है। तो देखिए, साहित्य एवं सामान्य हिंदी में जो महत्वपूर्ण निबंध हैं उनकी बात करेंगे जो नौ नंबर के आते हैं। तो सबसे पहला निबंध यहाँ पर देखिए कि पर्यावरण प्रदूषण। सबसे पहला निबंध यहाँ पर है पर्यावरण प्रदूषण। आपको बहुत इंपॉर्टेंट ये याद भी है क्योंकि आपके ये यूपीएफएसपी के जो मॉडल पेपर आया या जो भी उन्होंने सिलेबस बताया है उसमें भी यही है कि पर्यावरण से संबंधित जो चीज़ें हैं उनका उनसे पूछा जा सकता है, कारण और निवारण पूछा जाता है इनका, ठीक है। उसके बाद है जनसंख्या वृद्धि है, उसके बाद है भ्रष्टाचार है। अब जनसंख्या वृद्धि भी इसके बारे में भी जैसे पूछा जा सकता है, कारण और निवारण क्या है, भ्रष्टाचार का भी कारण और निवारण क्या है। देखिए ये जो दो प्लस और सात आपके सामने दिया है ये बहुत कुछ है। दो नंबर का आपको इसका इंट्रोडक्शन यानी जो आपका प्रस्तावना होता है वो रखना होगा, तो आपको बहुत अच्छे से सब चीज़ें क्लियर करके लिखनी होंगी। उसके बाद आता है आतंकवाद। और अब जो मैं लास्ट के तीन बताने जा रहा हूँ ये वास्तव में बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इन्हें पढ़ना ही होगा, समझना ही होगा, तो जानना ही होगा। तो उसके बाद देखिए हमारा जो अगला ये है कि मेरे प्रिय लेखक या साहित्यकार, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार आता है मेरे प्रिय लेखक एवं साहित्यकार। और उसके बाद आता है विज्ञान वरदान या अभिशाप, विज्ञान वरदान या अभिशाप है। और लास्ट में आता है खेल कूद का महत्व, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट जो पार्ट है हमारा ये भी है। तो आपको अगर ये सात नंबर अभी ये क्लियर हो गया हो तो इतने टॉपिक पे आपको ये बनाना है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात में से भी मैं अगर कह दूं कि आप केवल पाँच ही याद रखना चाहते हैं तो वो चीज़ें जैसे जनसंख्या वृद्धि है, आतंकवाद है, प्रिय लेखक, खेल कूद का महत्व, ऐसे कुछ वर्ड ज़्यादा ये सब हैं जिन्हें आप याद रख सकते हैं, जिन्हें आप पूरी तरह से समझ सकते हैं। देखिए इसमें जो सबसे पहले जो आपको लिखना है, आपको पता है, सारी हेडिंग पता है, आपके सबने बताया। बाकी मैं कल आपके सामने इसके बारे में एक जनसंख्या वृद्धि से रिलेटेड एक मैं आपके सामने जो लिख के इसको ले आऊँगा कि आपको देखना है कि कैसे इसे हमें लिखना है, कैसे लिखा जाता है, ठीक है। तो बहुत परेशान होने की जरूरत नहीं, बस सामान्य हिंदी का ये पूरा वो है और आपको यही याद रखना है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इनके कारण और परिणाम। देखिए इनके कारण और परिणाम याद रखने हैं।
कारण और परिणाम, सबसे बड़ी बात जो आपको याद रखनी है वो है इनका कारण और परिणाम। वो याद रखेंगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, आराम से आपको रट जाएगा। बाकी इसको लिखने का जो तरीका होता है उसके बारे में भी मैंने कई बार आपसे बात की कि लिखने का जो तरीका है इसे कभी रटिए मत, ठीक है, इसको रटे नहीं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इसको रटे नहीं, आपको याद रखना है तो बस आप एक काम कर सकते हैं कि इसकी जो हेडिंग होती है वो तैयार कर लीजिए। हेडिंग आप चाहें तो रट लीजिए, बाकी अगर आप सोचते हैं कि एक एक लाइन में याद करके इसको पूरा कर लूँगा तो फिर आप बहुत गलत सोचते हैं, ऐसा नहीं होता है, ना तो आपको ये याद रहेगा। हाँ, अगर आप इसकी हेडिंग को याद रखते हैं तो फ़ायदा आपका ये होगा कि आपको मन में हेडिंग जो आएगी उसके अकॉर्डिंग, उसके हिसाब से आप लिख सकते हैं, समझ सकते हैं या उसको आगे बढ़ा सकते हैं। तो ये था मेरा पूरा जो आज मेरा बताने का टॉपिक था कि महत्वपूर्ण ही निबंध कौन कौन से लिखना है। तो ये आप याद रखिए, बहुत क्लियर हो जाएगा, आपको पूरे नंबर मिलेंगे, कोई इसमें दो राय नहीं। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.